दोस्तों आज का जो वीडियो है ना वो दोस्तों इतना इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है ना दोस्तों कि दोस्तों मैं आपको शब्दों में दोस्तों बता नहीं सकता। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में ना मैं आपको ऐसा दोस्तों एक तरीका बताने वाला हूँ या फिर ऐसा एक मेथड बताने वाला हूँ जिसका इस्तेमाल अगर आप दोस्तों सच्चे दिल से करोगे ना तो दोस्तों आपको जो भी औरत पसंद है, आपको जो भी लड़की पसंद है, वो औरत या फिर वो लड़की आपके ऊपर ना दोस्तों हंड्रेड परसेंट मतलब सौ टक्का आपके ऊपर इम्प्रेस हो जाएगी। मतलब दोस्तों इतना जालिम और इतना खतरनाक तरीका आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों मतलब एक तरीका दोस्तों जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना वो दोस्तों मैं आपको हवा हवाई नहीं बताने वाला कि ऐसा होता है वैसा होता है, मतलब जैसे बाकी के लोग आपको बताते हैं ऐसी दोस्तों झूठी बातें मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बताने वाला। जो तरीका दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ ना वो दोस्तों मेरे ज़िंदगी का, मेरे लाइफ का पर्सनल एक्सपीरियंस है। मतलब इस तरीके को मैंने खुद अपनी ज़िंदगी में यूज़ किया है और इसका फ़ायदा उठाकर मैंने दो तीन औरतों को पटाया है। इसके लिए दोस्तों बोल रहा हूँ कि आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को पूरा देखो, जो नहीं देखेगा वो खुद का ही खुद नुकसान करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो को। तो दोस्तों देखो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आपको कोई भी औरत पसंद है तो उस औरत को पटाने के लिए मैं दोस्तों आज आपको एक जालिम तरीका बताने वाला हूँ। तो दोस्तों उस तरीके का या फिर उस मेथड का नाम क्या है दोस्तों, उसका नाम है कि problem solving method and fulfil wish method. क्या बोला मैंने? Problem solving method and fulfil wish method. तो दोस्तों मतलब एक तरीका दोस्तों है ना, ये दो पार्ट में दोस्तों डिवाइडेड है। पहला पार्ट इसका ऐसा है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों कि अगर आपको किसी भी औरत को पटाना है ना तो उस औरत के ज़िंदगी में जो जो प्रॉब्लम्स है उन प्रॉब्लम को ना आप दोस्तों सॉल्व करने की कोशिश करो। मतलब उस औरत को ना इतनी हेल्प करो, इतनी मतलब हेल्प करो ना कि उसके ज़िंदगी के सारे प्रॉब्लम आपने ही सॉल्व किए होने चाहिए। मतलब उस औरत को ऐसा लगना चाहिए कि मेरे ज़िंदगी के ऑलमोस्ट सभी प्रॉब्लम इसी पुरुष ने सॉल्व किए हैं। और जब ऐसा होगा ना दोस्तों तो औरत ना दोस्तों आपके ऊपर ऑटोमेटिकली ना चाहते हुए भी आपके ऊपर दोस्तों इम्प्रेस होना स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों ये मतलब इस तरीके का दोस्तों पार्ट वन है और इसका पार्ट टू ऐसा है कि फुलफिल विश मेथड। इसका मतलब दोस्तों क्या होता है कि आपको दोस्तों जिस औरत को पटाना है ना या फिर जिस औरत को आपको सेट करना है तो उसकी जो विश होती है ना, मतलब उसकी जो अपेक्षाएं होती है, उसकी जो इच्छाएं होती है, उसको दोस्तों पूरा करो। मतलब फॉर एग्जांपल उस औरत को ऐसा लगता होगा कि मुझे ना ऐसी ऐसी दुकान से ना ऐसी ऐसी साड़ी को मतलब खरीदना है, पर उसके पास पैसों की तंगी है, तो आप उसको उस दुकान से वो साड़ी खरीद कर दो। मतलब दोस्तों अभी मैंने आपको जस्ट एग्जाम्पल बताया है, बताने का मुद्दा ऐसा है कि फुलफिल विश मेथड, इसका मतलब क्या है कि उसके ज़िंदगी में उसकी जो इच्छाएं हैं, उसकी जो अपेक्षाएं हैं, तो उनको पूरा करने की कोशिश करो। और दोस्तों अगर आपने ऐसा किया ना तो वो औरत दोस्तों ऑटोमेटिकली आपके ऊपर इम्प्रेस हो जाएगी। तो सबसे पहला पार्ट दोस्तों क्या था कि आपको अगर उसको पटाना है तो उसके ज़िंदगी के सभी प्रॉब्लम जितने आपसे मतलब हो सके उतने प्रॉब्लम दोस्तों आप सॉल्व करने की कोशिश करो। और दूसरा पार्ट दोस्तों ऐसा था कि उसके ज़िंदगी में उसकी जो इच्छाएं हैं, उसकी जो अपेक्षाएं हैं, वो दोस्तों आप पूरी करने की कोशिश करो। अगर दोस्तों आप ये दोनों भी पार्ट एक साथ दोस्तों मतलब करोगे ना तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई औरत आपसे ना पटे। मतलब इसकी गारंटी दोस्तों मैं अभी यहाँ पर आपको दे सकता हूँ, पर जैसे जैसे मैंने आपको बताया वैसे वैसे दोस्तों आपको इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर आपने थोड़ी सी भी चूक दोस्तों कर दी ना तो इसका दोस्तों कुछ भी फायदा नहीं होने वाला। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके कोई भी डाउट होंगे तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में दोस्तों मुझे पूछ सकते हो, मैं उसका जवाब दोस्तों हंड्रेड परसेंट दे दूंगा। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहो और हैप्पी रहो। Love you so much all of you.